तो चलिए स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे M4R5 के एक और मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक की, जो आपके एग्जाम को लेकर बहुत सारे डाउट्स हैं आपके मन में, और इसमें हम आपको बताएंगे कि कैसे आपको आईओटी का यानी कि M4R5 का प्रैक्टिकल आपको देना है, जो कि आपके लगे हुए हैं आ, मेरे मान से आठ नौ दस को शायद लगे हुए हैं, ठीक है। तो जिनका भी है वो अपना एडमिट कार्ड <clears throat> में डेट देख लिया करें। आप लोग हमसे पूछते हैं सर डेट क्या है, तो मैं कैसे बता दूं। अगर आपने पेमेंट की होगी, आपने लॉग किया होगा तो ही तो आपका एडमिट कार्ड आएगा। तो अपना प्रोफाइल में लॉगिन करके चेक करें, डाउनलोड करके चेक करें, पता चल जाएगा आपका किस डेट में है। फिलहाल जो डेट हमारे पास आई है वो आठ नौ दस की है कि प्रैक्टिकल आपके होंगे आईओटी के। तो इसमें जो डाउट्स हैं वो कुछ इस प्रकार से हैं कि क्या सर वहाँ पे हम लोगों को आर्डिनो यूनो की डिवाइस मिलेगी कि नहीं मिलेगी, इसके बारे में डाउट है। और अगर नहीं मिलेगी तो कैसे हम लोग प्रोग्राम लिखेंगे और उसके आउटपुट कैसे मिलेंगे, ठीक है। तो ये वीडियो को शेयर कर दीजिएगा प्लीज़, जो बच्चे पहली बार आईओटी का एग्जाम देने जा रहे होंगे प्रैक्टिकल बेस पे, डेमोन्स्ट्रेशन बेस पे, तो वो कैसे करेंगे। तो आईओटी का एग्जाम कोई पहली बार तो हो नहीं रहा है, ठीक है। आईओटी का एग्जाम 2020 जुलाई से स्टार्ट हुआ था, ठीक है, 2021 में कराया गया, फिर 2022 जनवरी में भी कराया गया। तो बच्चे जो लोग दे के आए होंगे उनको आइडिया होगा कैसे ये एग्जाम होते हैं, ठीक है। तो अभी तक का जो है आउटपुट वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, इन दो साल का आउटपुट जो है, दो क्या बेसिकली तीन साल है ये। तो इन तीन सालों में आपको आर्डिनो की डिवाइस किसी भी इंस्टीट्यूट में देखने को नहीं मिली, यानी कि आपको डिवाइस वगैरह नहीं मिलती है। क्वेश्चन अभी तक क्या था, मिक्स क्वेश्चन आते थे, तो एक ही क्वेश्चन आपका आईओटी का आता था, वो इतना इजी होता था कि आप <clears throat> इसी ये जो सॉफ्टवेयर आपको मिलता है <clears throat> आर्डिनो वाला, आईडीई जिसको बोलते हैं, आर्डिनो आईडीई सॉफ्टवेयर, इस पे इस प्रकार से देखिए कोडिंग बच्चे करके चले आते थे, ठीक है। इस प्रकार जैसे कि ये प्रोग्राम है पुश बटन का, जो बटन लगी होती है उसके साथ लाइट जलती है, उसका ये प्रोग्राम है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे लिख देना है। अब देखिए कैसे आप प्रोग्राम जनरेट करना सीखेंगे, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो क्वेश्चन जब आपके सामने होगा तो वहाँ पे इस प्रकार से होगा, यानी कि एलईडी के साथ आप दो सेकंड, पाँच सेकंड या एक सेकंड का डिले करके उसको आप जला कर दिखाएं। तो आपको ये पता होना चाहिए जब एलईडी हम जलाएंगे सिंगल के साथ, जब मान लीजिए पूछा जाए तो उसमें कंपोनेंट क्या क्या जरूरत पड़ेंगे, ठीक है। कंपोनेंट जब आप लगाना सीख जाएंगे तो आपको ये प्रोग्रामिंग आ जाएगी ईजिली, आपको फिर आउटपुट की जरूरत नहीं पड़ेगी। मान लीजिए अगर डिवाइस नहीं तो कैसे आप आउटपुट समझेंगे। तो एक आपको मान लीजिए आपने लिया आर्डिनो यूनो डिवाइस, तो ये आर्डिनो यूनो डिवाइस की कोडिंग यहाँ नहीं की जाती। कोडिंग किस की की जाती है, जो पिन्स आप कनेक्ट करते हैं वो वही यहाँ पे लिखना है बस, ठीक है।
अब जैसे कि मान लीजिए ये आपने एक डिवाइस ली, ठीक है, उसके बाद आपने एक एक रेजिस्टेंस लिया इस प्रकार से और एक आपने यहाँ पे लिया बल्ब जिसके कि दो पिन होते हैं। तो आपको पता है कि जब हम एक पिन जो कैथोड होता है आपका उसको जोड़ देते हैं आपका ग्राउंड से और एक एक जो सिरा होता है वो इसके कैथोड से जोड़ देते हैं टर्मिनल नंबर टू से और इसका एक सिरा जोड़ देते हैं पॉइंट नंबर थर्टीन थर्टीन से या ट्वेल्व से इलेवन टेन किसी से भी जोड़ देते हैं। तो आपको क्या है, एक आपने ग्राउंड की प्रोग्रामिंग कर दी, देखिए यहाँ पे पिन मोड एलईडी जहाँ पे आपने आउटपुट दिया वो, ठीक है, इस प्रकार से जहाँ पे इनपुट किया है और उसके बाद बटन को जहाँ पे हाई और लो किया है लाइट को, वो आपको कर देना। ये पुश बटन का है, लाइट का भी मैं आपको दिखा देता हूँ प्रोग्राम। तो इस इस सॉफ्टवेयर में आपको बने बनाए जो कि टूल्स यहाँ पे होते हैं, फाइल पे जाएंगे एग्जाम्पल पे और यहाँ पे हम आएंगे बेसिक्स पे, ठीक है। बेसिक में देखिए ब्लिंकिंग का है, ये ब्लिंकिंग का दिया है, फेडिंग का दिया है, सबका दिया हुआ है। तो ब्लिंक पे हम क्लिक करते हैं, इसको करते हैं बंद और ये देखिए आपके सामने आ जाएगा ब्लिंकिंग का प्रोग्राम। तो ये सारी चीज़ें इसमें कुछ नहीं लिखनी है, इसमें कमेंट डाला गया है, ठीक है, ये सब हटा देते हैं तो छोटा हो जाएगा आपका पूरा प्रोग्राम। तो अब देखिए ये ब्लिंकिंग का कितना छोटा प्रोग्राम है। अब इसमें चाहे जितना भी नंबर का आपसे वो पूछा जाए, डिले, यानी कि अभी इसमें जो डिले लगा है वो एक सेकेंड लगा है, ठीक है, एक सेकेंड लगा है। वहाँ बोला जाए दो सेकंड का डिले लगाना है तो यहाँ पे कर देंगे दो हज़ार, तीन सेकंड का बोला जाए तो तीन हज़ार, चार का बोला चार हज़ार, पाँच का तो पाँच हज़ार, इस प्रकार से होता है, एक सेकंड से स्टार्ट होता है। तो देखिए हमने क्या लगाया, एक एलईडी बटन पे हमने लगाया आउटपुट, ठीक है, वो अब यहीं से आपका स्टार्ट होता है। इसको हटा देते हैं, कंट्रोल जेड, कमेंट हटा देते हैं तो आपका प्रोग्राम छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपका जो भी कोई भी प्रोग्राम होगा तो वो कहाँ से स्टार्ट होगा, आपका वॉइड सेटअप से। तो यहाँ से स्टार्ट हुआ वॉइड सेटअप, ठीक है, और फिर हमने ब्रैकेट को स्टार्ट किया जो कि ब्रैकेट यहाँ पे आके क्लोज होगा। पिन मोड जो हमने लगाया वो एलईडी बिल्ट इन लिखा हुआ है, देखिए B U I L T built in किया है और उसको आउटपुट किया है, ठीक है। उसके बाद लूप की कंडीशन लगाई जो कि over and over for ever चलती रहेगी आपकी, यानी कि लूप जो कि होगी किसके लिए, लाइट के लिए, ठीक है। वॉइड लूप लगाया इसमें, डिजिटल राइट जो कि लिखे, हर एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में अलग अलग लिखने का तरीका होता है, इसमें लिखा जाता है डिजिटल राइट। तो आप लोग इसको, ये आपको थोड़ा सा रटना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद एलईडी बटन को हमने हाई किया जो कि डिले करेगी एक हज़ार तक। फिर हमने डिजिटल राइट को एलईडी बटन के साथ लो किया जो कि डिले करेगी एक हज़ार तक। तो इतना आप कर देंगे तो आपका जो है आउटपुट आने लगेगा। फिर आपको इसमें देखने की जरूरत नहीं है कि आपने प्रोग्राम सही किया है कि नहीं, ठीक है। तो पिन नंबर और ये इस प्रकार से आपको पता होना चाहिए, सिंपल सा है। चलिए मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ प्रोग्राम को बना के इस प्रकार से। अब जैसे मान लीजिए यही हमारे पास प्रोग्राम है, ठीक है। तो इसमें देखिए एक, एक सिरा हमने इसका जोड़ दिया ग्राउंड से और एक, एक सिरा इसका टर्मिनल नंबर टू इससे जोड़ दिया और एक सिरा रेजिस्टेंस का हमने ग्राउंड के थर्टीन नंबर पोर्ट से जोड़ दिया, ठीक। इसको जब हम रन करेंगे तो इजली ये जल जाएगा, ठीक है। तो अब क्या वहाँ पे आपको ये डिवाइस, ये जो एप्लीकेशन है थिंकर कैड क्या वहाँ पे आपको मिलेगा? तो देखिए ये सारी चीज़ें आपको नहीं मिलेगी, ना ही थिंकर कैड मिलेगा, ना ही एक आता है आपका एक और सॉफ्टवेयर आता है, इसका नाम है, मैं बता देता हूँ, ये फ्रिट्जिंग आता है, ये भी आपको नहीं मिलेगा, सिर्फ आपको ये सॉफ्टवेयर मिलेगा, ठीक है। और बहुत ही रेयर केस है कि आपको डिवाइसेस भी वहाँ पे दी जाएँ, तो डिवाइसेस आपको नहीं मिलेंगी याली आर्डिनो की, क्योंकि मान लीजिए एक, एक रूम में सौ बच्चे हैं तो सौ डिवाइस यहाँ पे अरेंज करनी पड़ेंगी। और साथ ही अगर प्रोग्रामिंग आती है अलग अलग पैटर्न की, मान लीजिए तीन क्वेश्चन आपको दिए जाते हैं, एक प्रोग्राम आपका बटन का आता है, एक एलईडी का आता है और एक डिस्प्ले का आ जाता है मान लीजिए, या पासवर्ड कीपैड का आ जाता है, तो फिर वो डिवाइसेस बहुत महंगी हो जाएंगी। पाँच सौ की तो आपकी यही डिवाइस हो गई मान लीजिए, और बाकी अगर ये सब मिला के अगर जोड़ेंगे तो ये भी आपका कम से कम तीन चार सौ रुपये का बैठेगा। तो वही हज़ार रुपये पर बच्चे के अनुसार एक एक डिवाइस आएगी, तो पाँच सौ बच्चे हैं तो बहुत ज़्यादा खर्चा होगा इसको परचेज और अरेंज करने में, हर इंस्टीट्यूट इसके ऊपर कैपेबल नहीं होगा। तो जिस कारण से आपको सिर्फ कोडिंग दी जाएगी, कॉपी में आपको कोडिंग लिख के चले जाना है, और साथ ही आपको मॉनिटर में लिखना है, तो मॉनिटर में ये सॉफ्टवेयर तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो ये हर आपको सिस्टम में मिल जाएगा, तो इस पर आप लोग अपनी कोडिंग कर दीजिएगा, ठीक है। और जहाँ पे अगर डिवाइस मिलती है तो फिर आप जो जो भी प्रोग्राम है एलईडी वगैरह का, यह हो सकता है कि हर एक प्रैक्टिकल रूम में एक डिवाइस आपको दे दी जाए और, और बोल दिया जाए कि बारी बारी से आप लोग बना लें, तो ये ऐसा भी हो सकता है, कुछ कह नहीं सकते हैं क्योंकि चेंजमेंट हर बार होते रहते हैं। अगर मिलती है तो अच्छी बात है, अगर नहीं मिलती है तो इस प्रकार से आप कोड लिख के अपनी कॉपी में और कंप्यूटर स्क्रीन पे, ये कॉपी है आपकी, ये कंप्यूटर है जिसको सॉफ्टवेयर है, इस पर लिख के आप चले आइएगा, नंबर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। बेसिकली इसमें जो इम्पोर्टेंट होगा वो आपके लिए क्या होगा, वाइवा इंपॉर्टेंट होगा। आपने कोड में क्या लिखा है वो तो फिर अब जब डिवाइस ही नहीं है तो फिर आपको आउटपुट कौन देखेगा। बहुत से टीचर है, हो सकता है कि उनको पता हो कि ना हो, इंस्टीट्यूट वाले जो टीचर होते हैं, मैं नॉलेज के टीचर उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, उन्होंने कभी खुद यूज़ नहीं किया हो या अपने अपने लेक्चर क्लासों में पढ़ाया हो कि ना पढ़ाया हो, तो ये सारी चीज़ें भी हैं। तो वाइवा में अगर आप अच्छा कर लेंगे तो वाइवा के लिए कंप्लीट वीडियो दे दी है हमने, उसको अगर आप अच्छे से कर लेंगे तो आपका काम हो जाएगा। बाकी ये जो बारह प्रोग्राम बताए हैं ये तो आपको तैयार करके जाने जाने हैं, प्लस ये वाइवा की वीडियो आपको देख के जानी है। ये दोनों अगर आप देख लेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपको कोई जो है फेल नहीं कर पाएगा, चाहे आपके पास डिवाइस हो चाहे ना हो, ठीक है। तो ये देख लीजिएगा प्रोग्राम जहाँ जहाँ मैंने बताए हैं, जहाँ जहाँ लिंक दिए हैं उसको आप लोग नोट करके तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो अब इसकी देखिए कोडिंग कैसे आप लोग करेंगे, सिंपल सा है, जैसे कि देखिए इसमें सी प्लस प्लस का है, तो देखिए हमने पिन मोड एलईडी को आउटपुट लिया, ठीक है, सेम वही वही प्रोग्राम है। अब इसमें हमने डीले देखिए क्या कर दिया है, पहले हमने एक मिनट का किया है, फिर हमने पाँच पाँच सेकंड का कर दिया, एक सेकंड फिर पाँच सेकंड, तो जैसे चाहे वैसे बना सकते हैं। सेम प्रोग्राम देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, वही प्रोग्राम हमने यहाँ पे डाल दिया और कनेक्शन कर दिया। अब ये, अब इसमें देखिए पिन मोड नहीं लगाया क्योंकि ये सिंगल एलईडी, अभी जैसे मान लीजिए मल्टीपल एलईडी आपके पास मिल जाती है, ये देखिए। तो अब ये जो मल्टीपल एलईडी है, अब इसका आप प्रोग्राम कैसे निकालेंगे, कैसे पता चलेगा आपको आउटपुट सही आ रहा है कि नहीं। तो पहले रन करते हैं, क्या ये वर्क कर रहा है कि नहीं।
तो देखिए वर्क कर रहा है, ठीक है। ये जो आपका है, आप इसको बोल सकते हैं एंबुलेंस, ठीक है, या पुलिस लाइट या फिर ट्रैफिक लाइट, कोई भी कोई भी आप इसमें तीन प्रोग्राम बने हैं देखिए, क्योंकि सब में लगभग यही वाली लाइटें आपकी यूज, यूज होती हैं। एंबुलेंस में भी इसी प्रकार से जलती हुई दिखाई देंगी आपको, पुलिस वाले में सायरन में होंगी और आपको ट्रैफिक लाइट भी इसी प्रकार से दिखेगी, ठीक है। यही कलर होते हैं बेसिकली। और तो अब ये प्रोग्राम आप कैसे बनाएंगे, तो जैसे मान लीजिए आपसे बोला जाए ट्रैफिक लाइट की बनानी है तो उसमें तीन कलर आपके होते हैं, या फिर पुलिस सायरन की बना जाए उसमें भी तीन कलर आपको मिल जाते हैं, और या फिर एंबुलेंस हो तो उसमें एक ही कलर होता है बेसिकली लाल, लेकिन वो भी जलती बुझती रहती है, ठीक है। तो इस प्रकार से अगर बोला जाए तो पहले आपको अपने माइंड में ही उसको डिजाइन कर लेना है, यानी कि तीन एलईडी लगेंगी कोई भी सायरन है तो। अब इसमें हमने एक तीन तीन के पेयर लगा दिए, आप सिंगल भी तीन लगा सकते हैं, खाली तीन एलईडी लगा सकते हैं। तो पहले अपने माइंड में ही बना ले कि अगर ट्रैफिक का प्रोग्राम है तो उसमें तीन एलईडी लगेंगी, और तीन एलईडी लगेंगे तो तीन रेजिस्टेंस भी आपके लगेंगे, पहले आपके माइंड में आ गया। फिर उसके बाद आपको पता है कि दो उसमें पिन्स होते हैं आपके, ठीक है। तो एक आपका जो है इधर वाला जो पिन है छोटा वाला, जो एक देखिए बैंड होता है, दो तरह के पिन होते हैं आपके। देखिए मैं आपको यहाँ पर एलईडी दिखाऊं लाके, तो देखिए दो तरह के हैं, एक ये एनोड है, कैथोड है। कैथोड वाला जो होता है जिसमें सीधी सीधी आपकी डंडी होती है इस प्रकार, तो देखिए ये थोड़ी सी ऐसे मुड़ी होती है, तो ये वाला जो हमेशा ग्राउंड से जाएगा। तो इस इस वाले में जितने भी आपके पॉइंट हो उसको आप लोग ग्राउंड से ला के जोड़ दीजिए, ठीक है। तो सिंपल सा है। अगर ग्राउंड से नहीं जोड़ते हैं तो देखिए इसमें हमने किस प्रकार से किया, इसमें देखिए कोई भी ग्राउंड से नहीं जोड़ा, देखिए यहाँ पे भी ग्राउंड नहीं जोड़ा। अब ये हमने लाया यहाँ पे और इसको हमने ग्राउंड कर दिया, इस लाइन को हमने ग्राउंड कर दिया। तो बाकी देखिए सारे हमने जो इधर वाले पॉइंट थे ये हमने ग्राउंड से जोड़ दिए। तो ऐसा भी कर सकते हैं, या फिर डायरेक्टली यहाँ पे लाके ग्राउंड से देखिए और कोई प्रोग्राम में अगर होगा तो मैं दिखा देता हूँ। अब ये देखिए इसमें भी हमने बटन का है ये प्रोग्राम, तो इसमें देखिए ये वाला जो पार्ट है ये देखिए यहाँ पे आके ग्राउंड से जोड़ दिया गया, ठीक है। तो एक ग्राउंड आपको लगेगा, और बटन जब लगेगी तो बटन में हमेशा आपको पता होना चाहिए फाइव वोल्ट आपका लगेगा, या फिर अदर अदर कोई डिवाइस लगती है तो उसमें वोल्टेज की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो उसमें फाइव वोल्ट अधिकतर जुड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें आपके माइंड सेट में होनी चाहिए। क्वेश्चन को देखने के बाद जो बारह क्वेश्चन बताएं उतने ही अगर आप तैयार कर लेंगे तो आपको उतने प्रोग्राम तो कम से कम तैयार हो ही जाएंगे, और उसमें से आपको एक ना एक मिल जाएगा, ठीक है। तो यही है, सिंपल सा है। तीन एलईडी लगेंगे, तीन रजिस्टर लगेंगे, उसकी जब हम कोडिंग करेंगे तो अलग अलग पिन पे हम जोड़ देंगे। जैसे मान लीजिए कहीं पे भी आप जोड़ सकते हैं, पाँच छः सात जैसे इसमें जोड़ा गया, तो यही कोड आपको लिख देना है, सिंपल सा। देखिए ये तेरह नंबर पे जोड़ा पिन मोड, फिर हमने बारह नंबर पे जोड़ा, इस प्रकार से आप लिखते चले आएंगे। और बाद में इसी इन्हीं की लूपिंग कर देंगे, एक लो के साथ एक हाई के साथ, डिजिटल राइट लिख के लो हाई और डिले करते जाएंगे, देखिए इस प्रकार से, ठीक है। तो क्या होगा, अल्टरनेट जलने लगेगी। तो इस प्रकार से आपको अपने माइंड में ही इसको तैयार करना है, सेटअप को पहले क्वेश्चन देखने के बाद, और फिर इजीली आप इसको कर पाएंगे, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया।
तो क्वेश्चन जो कल मैंने आपको दिखाए थे बारह, वो क्वेश्चन आप लोग ज़रूर तैयार कर लें, ठीक है, वो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। मैं अभी देखता हूँ आईओटी प्रोग्राम्स कल मैंने जो बनाई थी आपके लिए पीडीएफ, तो उस क्वेश्चन को देखते ही आपको जो है ये जो क्वेश्चन आपके माइंड में आ जाएगा पूरा। जैसे कि ये देखिए राइट ए प्रोग्राम, तो ब्लिंक डिफ़ॉल्ट एलईडी आपको लगानी है। अब इसमें कहीं नहीं दिया गया किस पॉइंट पे लगानी है किस पे नहीं, दो सेकंड की लगानी, तो सिंपल सा है। तो आपके माइंड में क्या आ गया, एक एलईडी लगेगी, एक आर्डिनो बोर्ड रहेगा और साथ ही हमारा एक रजिस्टेंस लगेगा, ठीक है। तो सिंपल सा आप यहाँ पे आएंगे और इस प्रकार से लगा के सिंपल से यही कोडिंग कर देंगे और टाइमिंग जो है यहाँ पे कर देंगे दो सेकेंड, बस इतना सा आपको करना है। तो ऐसे आप बना के चले आइएगा अगर आपको डिवाइस नहीं मिलती। तो इसी प्रकार से सारे प्रोग्राम बनेंगे। जैसे कि ये है तो आपको पहले तो आपके माइंड में आ जाएगा कि दस, ग्यारह, बारह, चौदह, तेरह, तो इसमें क्या है देख के आपको पता लगा कि चार एल ई डी, चार एलईडी लगी क्योंकि चार पिन मोड दिए हैं। तो आप एलईडी लगा के साथ में रेजिस्टेंस चार लगा के चारों को इन, इन पिन मोड पे ऐड कर दीजिए और एक सेकंड का डिले आप दिखा दीजिए, आपकी लाइट जलने लगेगी, ठीक है, आउटपुट की जरूरत ही नहीं है। तो इस प्रकार से देखिए क्वेश्चन निकाले जाते हैं। हाँ, कुछ क्वेश्चन हैं जैसे कि एलसीडी वाले हैं, एलईडी वाले हैं, ठीक है, और ये जो पासवर्ड सिक्योरिटी वाले हैं, इनमें आपको ज़रूरत पड़ती है क्योंकि ये जो प्रोग्राम है थोड़े से लंबे होते हैं। इसमें जब आप डिजाइनिंग सही कर लेते हैं तो आपको एक अंदाज़ा लग जाता है कि कहाँ कहाँ आपने जोड़ा है और कैसे ये जलेगा, ठीक है। तो इसी प्रकार से है ये बटन का है, तो देखिए बटन की प्रोग्रामिंग के लिए मैंने बताया था पहले आपको पिन मोड नंबर टू इसमें देखिए दिखाया गया है, बटन जोड़ी है हमने और एक एलईडी जोड़ी है थर्टीन नंबर पोर्ट पे, ये देखिए यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद हमने बटन को स्टेट कर दिया जीरो, वॉइड सेटअप लगाया, यहाँ पे पिन मोड एलईडी पे आउटपुट लिया, फिर बटन पे आउटपुट लिया, फिर वॉइड लूप लगा के हाई और लो का देखिए टर्न और ऑन ऑफ कर दिया हमने, ठीक है। तो ये है सिंपल सा, सब में ऑन ऑफ होगा, सेम तरीका है सभी में लिखने का, थोड़ा थोड़ा चेंज हो जाता है बस बटन और एलईडी के अनुसार, ठीक है। कितने एलईडी जुड़ रही है, कितने क्या कंडीशन है, फेड करना है तो फेड का थोड़ा सा अलग हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे दिया गया होगा फेड का एक प्रोग्राम होगा, वो सारे मैंने करके दिखाए हैं, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। फेडिंग करना यानी कि लाइट को धीमे से जलेगी फिर आपकी बंद होगी। तो ये है स्टूडेंट आपका सिंपल सा, ठीक है। डिवाइस आपको नहीं मिलेगी, बाकी आप स्क्रीन पे लिख के आएँ और कॉपी में लिख के आएँ, आपको इजीली नंबर मिल जाएंगे। मेन वाइवा है, वाइवा को अच्छे से आप कर लेंगे तो आपको पास हो जाएंगे, ठीक है। बाकी सुनने में आ रहा है कि बहुत जगह जो है वो फीस ली जा रही है, यानी कि पैसे लिए जा रहे हैं, तो बाकी अब इसमें हम कुछ कह नहीं सकते, जहाँ पे लिए जा रहे हैं तो लिए जा रहे होंगे, आप लोग देना चाहें तो दे सकते हैं। तो बाकी जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो फिर ये बेकार चीज़ें हैं, ठीक है। तो बाकी अपना है जैसा है आप देख लीजिएगा, और बाकी जो क्वेश्चन मैंने बताई दिए हैं उतना ही आप तैयार करके चले जाएं, हो जाएगा, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। कोई डाउट हो तो अभी भी आप नीचे कमेंट में बताएं और इन वीडियो को जाकर देखें, फॉलो करें। यहाँ पे पूरी प्लेलिस्ट मैंने आपके लिए बना दी है, वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी।